चार साल में जो लकीरें हम लोगों ने खींची, कौन सा राज्य है जो सात सौ तीन तीस दिवसों का मातृत्व अवकाश देता
है? अच्छी बात है, लेकिन अगर आप ये बात करेंगे तो ये भी बात किया जाएगा कि आपने पाँच लाख नौकरी देने की भी बात कही थी पहले ही साल में। झारखंड में एनडीए ने अब तक के ग्यारह सीटों पर अपने उम्मीदवारों का भी ऐलान कर दिया, लेकिन आप लोग अभी काफ़ी पीछे हैं, अब तक कुछ भी तय नहीं हो पाया है। सीट तो तय हो गया होगा, इसको क्यों अब तक जो है सार्वजनिक नहीं किया जा रहा है? सीट कौन कितने सीट पे लड़ेगा, आप कितने सीटों पे लड़ेंगे, वो तो बता दिया जाना चाहिए। क्योंकि लोकसभा चुनाव का ऐलान हो गया है, झारखंड में चार चरणों में चुनाव होना है। हालांकि देश भर में सात चरण में लोकसभा के चुनाव संपन्न होंगे। चार जून को मतगणना होगी और उसी दिन नई सरकार कौन बनाने जा रहा है ये भी तय हो जाएगा। हमारे साथ jharkhand mukti morcha के नेता महासचिव supriyo bhattacharya हैं। दादा, चुनावों का ऐलान हो गया है, झारखंड में एनडीए ने अब तक के ग्यारह सीटों पर अपने उम्मीदवारों का भी ऐलान कर दिया, लेकिन आप लोग अभी काफ़ी पीछे हैं, अब तक कुछ भी तय नहीं हो पाया है।
नहीं, देखिए, हम पीछे नहीं हैं, हम जो फॉर्मेलिटीज़ हैं उसको पूरा कर रहे हैं। क्योंकि हमारे जो सहयोगी, मुख्य सहयोगी दल है कांग्रेस, उनको अपने सीटों का ऐलान करना है, उम्मीदवारों का ऐलान करना है, तो उनकी दिल्ली से होगी। जो हमारे में बातचीत बनी है कि वो दिल्ली से जिस वक्त अनाउंसमेंट कर देंगे झारखंड की सीटों का, उसी वक्त हम लोग यहाँ पर अपनी सीटों का और अपने उम्मीदवारों का अनाउंसमेंट कर देंगे।
मतलब आप ये बोल रहे हैं कि कांग्रेस पार्टी जिस तरीके से देरी कर रही है वो एक वजह है कि अब तक आपने ऐलान नहीं किया।
मैं देरी शब्द का इस्तेमाल नहीं करूँगा, ये उनके स्ट्रेटेजी का भी कोई हिस्सा हो सकता है। तो हमको लगता है कि हम लोगों को एक आध दिन ज़रूर इंतज़ार करना चाहिए और उम्मीद है कि जो सूचना मिल रही है कि कल उनका जो कार्यक्रम है मुंबई में, उसके तुरंत बाद उनका सीईसी बैठेगा और झारखंड की सीटों पर फैसला ले लेगा।
मतलब कल ए, नाम का ऐलान हो सकता है।
नहीं, कल तो उनका अपना बहुत बड़ा कार्यक्रम है मुंबई में। मुंबई में उनके कार्यक्रम में हमारे नेता भी जा रहे हैं, तो वहाँ पर बातचीत भी होगी। जब लोग मिलते हैं तो बातचीत भी करते हैं और उसके बाद जब सीईसी बैठेगी वो मुंबई में बैठे या दिल्ली में बैठे थे, उनको करना है। वो जैसे ही झारखंड का नाम घोषणा करेंगे और उसके तुरंत बाद हम लोग भी कर देंगे।
ये तो रही बात उम्मीदवारों के नाम के ऐलान का। सीट तो तय हो गया होगा, इसको क्यों अब तक जो है सार्वजनिक नहीं किया जा रहा है? सीट कौन कितने सीट पे लड़ेगा, आप कितने सीटों पे लड़ेंगे, वो तो बता दिया जाना चाहिए, क्योंकि आपके जो कार्यकर्ता हैं, जो समर्थक हैं, वो भी लोग परेशान हो रहे हैं, उनको भी लग रहा है कि कौन कितने सीटों पे हम, कौन सा सीट किसको मिलने जा रहा है।
नहीं नहीं, उसके लिए आप चिंता मत कीजिए। हमारे कार्यकर्ताओं तक संदेश है कि कहाँ पर हमारे प्रत्याशी रहेंगे, उस तरह की तैयारी वहाँ पर हो रही है। और जहाँ कांग्रेस के प्रत्याशी रहेंगे, राजद के रहेंगे, वाम के रहेंगे, वहाँ पर भी एक तरह से तैयारी हो रही है। इसलिए उसमें कहीं कोई अभाव नहीं।
गांडे का जो उप विधानसभा है, जहाँ से सरफराज अहमद ने इस्तीफा दिया और उसके बाद अब तो वो राज्यसभा के लिए चले गए, बोला यह जा रहा था बीजेपी के तरफ से कि वहाँ उपचुनाव नहीं हो सकता है, लेकिन आज उसकी भी घोषणा कर दी गई।
ये देखिए, बोलना ही तो उनका गलत था, वो तो भ्रम फैला रहे थे। आज उनके मुंह पर चपत पड़ी ना, और चपत इसलिए पड़ी क्योंकि उनको संविधान नहीं मानना है। क्योंकि अब तो हरियाणा में चुनाव अब मात्र सात महीनों के अंदर होना, तो वहाँ चूंकि चुनाव करवाना है, इसलिए बाई डिफॉल्ट ये हो गया गांडे। अब तो सुधर जाए बाबूलाल जी। अरे जो अपना नेता का नियत ना समझ पाए उस तो इस तरह का भ्रामक बात करेगा ही। इसलिए तो बाबूलाल जी कहते थे कि मोदी जी देश के लिए खतरनाक है।
तो वो जिंदाबाद का नारा लगा रहे हैं, उनको तो नरेंद्र मोदी में भविष्य दिख रहा है। वो तो तब की बात थी जब आप लोगों के साथ थे बाबूलाल।
ये तो सौदा नहीं पट रहा था ना। पहला बार में सौदा हुआ था कि भाई रिटेल करेंगे, नौ में से छः भेजेंगे, तीन रखेंगे, फिर तीन के तीन ही रह गए। तो भाजपा बोला कि बार बार कितना लोगे, एक बार में दाम लगाओ। बाबूलाल जी जो दाम लगाए तो उनके जो दोस्त सच्चे लोग थे वो उनसे दूर हो लिए।
मतलब आप ये बोल रहे हैं कि विधायक सप्लाई कर रहे थे।
निश्चित तौर पे आप देखिए ना क्या कार्रवाई किए थे दसवीं अनुसूची में, चिल्लाए थे ना।
एक शब्द भी निकलता है क्या उनके मुंह से विधानसभा के अंदर?
आप लोग बोलने ही नहीं देते हैं, उनको मौका कहाँ दे रही है आपकी सरकार बोलने का?
कैसे मौका देगी? उनकी सदस्यता पर विचार चल रहा है। अरे इतना कम में कोई थोड़ी खुद को, इन्होंने तो मतलब अपनी जमीन नहीं, अपनी जमीन भी बेची। चौदह साल तक जिस प्रकार से संघर्ष किया, यदि जमीन नहीं बिकी होती तो राजधनवार दोबारा क्यों नहीं गए भाजपा के टिकट पर? कौन रोक रहा था उनको?
उस समय तो आपको भी बाबूलाल में बड़ा नेता दिखाई देता था, आप नहीं दिखाई दे रहे हैं, वो एक अलग चीज़ है। सवाल ये है कि क्या जिस तरीके से ये लोग बोल रहे हैं कि चौदह सीट जीतेंगे, आज अनाउंसमेंट भी हो गया और कई सारे जो नेशनल चैनल्स हैं, मीडिया है, उसमें दिखाया जा रहा है कि बारह सीट तो जीत की ओर बढ़ गई है, बीजेपी एनडीए बढ़ गया है। तो jharkhand mukti morcha ये जो अब तक उम्मीदवारों का ऐलान भी नहीं कर पाया है, आप लोग पीछे नहीं अपने आप को देख पा रहे हैं।
देखिए, चार जून को राष्ट्रीय चैनलों के लिए शर्म का दिन होगा, ये मैं आपको कह दे रहा हूँ। और आपने कैसे कह दिया कि हम लोग बाबूलाल को पहले भी बोलते थे कि ये अच्छे हैं,
जब आपके साथ थे तब तो मतलब अच्छे से प्रेम से साथ बैठ ही रहे थे आप,
तब भी हम लोग कहते थे कि इन पे विश्वास नहीं किया जा सकता। इसलिए उन्होंने हम लोग को विश्वास दिलाने के लिए कहा था कि मैं कूद जाऊंगा कुतुब मीनार से।
बगैर भरोसा के पिछली दफ़ा आप लोग गोड्डा और ए, क्या एक और सीट जो है आप दे दिए थे।
कोडरमा और गोड्डा दिए थे तो लोगों का भी भरोसा नहीं था, किसी को नहीं जिताया। और इस बार देखिएगा, कोडरमा के लोग राजद को, ये अन्नपूर्णा जी को हराने का काम करेंगे,
तो आप, आपको ये पूरा यकीन है कि इस बार जो है इंडिया अलायंस के लोगों के साथ झारखंड की जनता जाएगी?
निश्चित तौर पे जाएगी। और मैं आज कह रहा हूँ, फिर इसी सवाल का जवाब आपके बगैर पूछे चार जून को दूंगा।
एक बात का जिक्र आपने किया कि बाबूलाल के जो नेता हैं उनकी नीयत के बारे में जो है बाबूलाल जी को नहीं मालूम है। आप एक तरीके से प्रधानमंत्री मोदी को कोट कर रहे हैं, और क्या आपका इशारा इलेक्ट्रॉल बॉन्ड को लेकर के है?
अरे इसमें इशारा क्यों करेंगे? कह तो रहे हैं कि सबसे ज़्यादा उछलने कूदने वाला सांसद चिट्ठी लेकर राजभवन गए थे।
ये राजभवन बोलता था कि मेरे पास में एक ठो चिट्ठी है, ये लोग चिट्ठी चिट्ठी करता है और इनका नेता देखिए क्या करता है।
आपको भी तो मिला है ग्यारह करोड़,
हमने इनकार कहाँ किया?
वो भी तो नहीं इनकार कर रहे हैं। वो लोग तो बोल रहे हैं कि भाई भारत की सबसे बड़ी पार्टी है, इतने सांसद हैं हमारे पास और देश भर से चंदा देने वाला लोग है, उनकी पार्टी पे भरोसा है लोगों को, तो दे रहा है लोग चंदा, तो क्या दिक्कत है?
तो बताए ना कि किस परिस्थिति में कब कब उनको पैसा मिला। जब ईडी छापा मारा उसके बाद मिला, जब आईटी छापा मारा तब मिला।
तो संयोग हो सकता,
नहीं, संयोग तभी ना होता है जब उसको प्रयोग में लाया जाता है कि जो व्यक्ति आठ महीने से जेल में रहा, के, केरल में उनकी पत्नी और उनका बेटा कोयम्बटूर में, केरल सॉरी कोयम्बटूर में प्रधानमंत्री के साथ में मंच शेयर करता हो, तो ये प्रयोग हुआ तब तो संयोग बना। अरे हम लोग अब बेवकूफ़ नहीं है संजय भाई, चौबीस साल उम्र है झारखंड का,
तेज हो गए हैं आप।
नहीं ग्रेजुएट तो ही है गए, पोस्ट ग्रेजुएशन में थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है।
हेमंत जी बोलते थे पहले जब बाहर थे जेल से, तो बोलते थे कि झारखंड के लोगों को लोग बोका समझता है, बोका नहीं है। आप वही बात बोल,
हाँ, कहाँ हम लोग बोका अब रह गए, इसे तो आज कैसे पकड़े हम लोग चुनाव आयोग
इलेक्टोरल बॉन्ड भी समझ जा रहे हैं।
क्या नहीं समझेंगे। आप बताइए कि चार साल में जो लकीरें हम लोगों ने खींची, कौन सा राज्य है जो सात सौ तीन तीस दिवसों का मातृत्व अवकाश देता? आप बताइए कौन सा राज्य है जो साढ़े तीन लाख रुपए का और साथ में मनरेगा का मजदूरी जोड़कर अब वो आवाज़ देता है।
ठीक है, अच्छी बात है, लेकिन अगर आप ये बात करेंगे तो ये भी बात किया जाएगा कि आपने पाँच लाख नौकरी देने की भी बात कही थी पहले ही साल में, तो एक ये, ये भी तो है कि कौन सा ऐसा देश में स्टेट है जो पाँच लाख नौकरी देने का पहले साल में वादा करे और ना दे पाए।
पहला साल में तो वादा, दो साल का वादा तो हम लोग जानते ही हम लोग क्यों नहीं दे पाए,
कोरोना के कारण बाद में तो समय मिला आपको।
बाद में तो देने का प्रयास किए। तो कौन सा ऐसा पॉलिटिकल पार्टी था जो इस बात को कहा था कि हम दो करोड़ लोगों को नौकरी देंगे?
दो करोड़ वर्सेस पाँच लाख वाली बात जो है ये चलते रहेगी और जनता जो है दोनों तरफ झूलते रहेगी।
आ, आप हमको बताइए, जिसने कहा था कि मैं स्विस बैंक से पैसा लाकर पंद्रह लाख रुपए सबको देंगे, और जिन्होंने अपने एसबीआई को स्विस बैंक ऑफ इंडिया बनाकर पहले रोक के रखा, और सोलह हजार पाँच सौ बत्तीस करोड़ रुपए, सोलह लाख तीन सौ बावन करोड़ रुपए इलेक्ट्रल बॉन्ड पे लिए, किस परिस्थिति में लिए,
सोलह लाख करोड़ का कहाँ से ये आ गया आपके पास?
ये तो एसबीआई ने कहा।
सोलह लाख करोड़।
सोलह लाख करोड़ रुपए। ये तो पूरा आप देखिए ना, आप जब यूनिक नंबर आ जाएगा मंडे ट्यूसडे तक, आपको डेट भी मालूम चल जाएगा, व्यक्ति भी मालूम चल जाएगा। मतलब एक से रंगदारी से एक्सटॉर्शन से, मतलब अब तो ईडी एक्सटॉर्शन डिपार्टमेंट भी है, एक्सटॉर्शन से पैसा लेती है, लेकिन लाभ किसको पहुंचाती है? अदानी अंबानी को। ऐसा चोरी, फुल प्रूफ चोरी का प्रयास। अभी तो पीएम केयर आया नहीं है। अब जब पीएम केयर आएगा तब आप देखेंगे, बड़ा जेल जेल कहते थे ना, वो जेल भी इंतजार कर रहा है।
किसका?
ये एक्सटॉर्शन से प्राप्त मनी का जो लेने वाले लोग हैं, जो घोटालेबाजों को बचाने वाले लोग हैं, जो विदेशों में जो यहाँ का बैंक को फ्रॉड करके जाता है उसको भगाने वाले लोग हैं।
ये सब इशू बन पाएगा दादा? ठीक है कि आप ये बोल रहे हैं कि झारखंड का जो लोग है चौबीस साल हो गया, अब हम लोग ग्रेजुएट लोग हो गए हैं, लेकिन आम लोगों के बीच अगर आप जाएंगे इन सब इशू को लेकर के, आपको लगता है कि ये कोई बन पाएगा आम जन के लिए मुद्दा?
आप बनाना चाहेंगे तो बनेगा, आप यदि नहीं बनाना चाहेंगे तो ये मुद्दा तो नहीं बन पाएगा। लेकिन एक बात मैं आपको बता दूं संजय जी, आप हमसे उम्र में भी छोटे हैं, मैंने भी उस वक्त उतना नहीं जिया था कि मैं राजनीति समझ पाऊँ। चौहत्तर में न इतना सोशल मीडिया था, न मेन स्ट्रीम नेशनल मीडिया था, न इतने प्रिंट मीडिया था, केवल सरकारी मीडिया हुआ करता था, और वो भी पूरा ब्लैकआउट था। लेकिन जब जन जनगोलबंदी हुई,
उसका परिणाम
उसका परिणाम क्या निकला था? तो जब जनता चुनाव लड़ती है ना, तो सत्ता हारती है, और जब मीडिया चुनाव लड़ता है तब सत्ता जीतती है। तो अब यहाँ पर मीडिया का चुनाव प्रचार तंत्र है, तो जनता की गोलबंदी अलग है।
जनता गोलबंद हो पाएगी?
मुझे विश्वास नहीं, मैं उसका हर स्पंदन सुन रहा हूँ।
शुक्रिया बातचीत के लिए। सुप्रियो भट्टाचार्य थे जो बोल रहे हैं कि ईडी एक तरीके से एक्सटॉर्शन डिपार्टमेंट बन चुकी है और जहां तक बात मीडिया के द्वारा ये स्थापित करने की कोशिश हो रही है कि झारखंड में चौदह में से बारह सीट एनडीए को मिल जाएगा, तो चार जून तक का इंतज़ार कीजिए। चार जून सारी चीज़ों को स्पष्ट कर देगा और फैसला जो है इंडिया अलायंस के पक्ष में ही होगा। शुक्रिया।
The Followup.in.